आपने यदि ध्यान से देखा हो तो पाएँगे कि प्रधानमंत्री मोदी हर साल लाल किले में अलग अलग तरीके से तिरंगे को सलामी देते आए हैं। इसका संबंध तीनों सेनाओं से है। भारतीय सेना, भारतीय नौसेना और भारतीय वायुसेना के अलग अलग प्रकार के काम हैं और इसीलिए इन तीनों सेनाओं के सलामी के तरीके भी अलग हैं। ये देखिए, एक एक कर समझिए। भारतीय सेना। भारतीय सेना के जवान और अधिकारी अपना पूरा हाथ दिखाकर, अपनी हथेली खोलकर सलामी देते हैं। भारतीय नौसेना, पुराने जमाने में जहाज में काम करने से हाथ गंदे हो जाते थे, इसीलिए नौसेना के जवान और अधिकारी ऐसे सलामी देते हैं ताकि उनकी हथेली दिखाई न दे। भारतीय वायुसेना, पहले वायुसेना की सलामी भारतीय सेना जैसी ही होती थी। 2006 में वायुसेना ने अपनी सलामी में बदलाव किया। अब इस सलामी में जमीन और उनके हाथ के बीच 45 डिग्री एंगल होता है। यह आसमान की ओर वायुसेना के बढ़ते कदमों को दर्शाता है। ये थे तीनों भारतीय सेनाओं द्वारा इस्तेमाल किए गए अलग अलग प्रकार के सल्यूट। प्रधानमंत्री मोदी हर साल इन्हें में से बदल बदल कर कोई सल्यूट करते हैं। इस बार प्रधानमंत्री ने जिस सल्यूट का इस्तेमाल किया वह भारतीय नौसेना यानी इंडियन नेवी का सल्यूट था।